नमस्ते दोस्तों, तो आज थोड़ा डिटेल चाहते हैं Ola S1 Air के तीन मॉडल्स का कंपैरिजन और Ola S1 के तीन मॉडल्स का कंपैरिजन एकदम डिटेल करेंगे, क्योंकि बहुत लोगों के दिमाग में ये शंका है कि भाई चल क्या रहा है, ओला ने एग्जैक्टली किया क्या है, मतलब क्या बदलाव लाए हैं जिसके ऊपर से आपको ओला खरीदना है या नहीं खरीदना है ये पता चले। तो पहले तो मैं Ola S1 जो है उसके जो तीन मॉडल्स है उसके बारे में बात कर देता हूँ। ये देखो गाइस, Ola S1 में पहले दो ही मॉडल्स थे, एक था Ola S1 और दूसरा Ola S1 Pro। अभी इसमें एक तीसरा मॉडल जोड़ चुका है, वो है Ola S1 जो दो किलोवाट आवर बैटरी कैपेसिटी के साथ आता है। तो ओला ने बैटरी कैपेसिटी कम ज्यादा करके मॉडल्स कम ज्यादा किए हैं, बाकी कुछ नहीं। एक सिंपल बात रखते हैं हम, इन सारे मॉडल्स में आपको move OS 3 update मिल जाता है, first and most important. Move OS 3 update में क्या-क्या चीजें हैं उसके ऊपर भी थोड़ी आज बातचीत करेंगे। ये वीडियो पूरा एंड तक देखिए ताकि आपको अगर ओला सिलेक्ट करना है तो कौन सा इलेक्ट्रिक स्कूटर आपको लेना चाहिए ये आपको क्लैरिटी हो जाएगा। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट, बीच में वीडियो छोड़ के जाओगे, आधा अधूरा नॉलेज लेके जाओगे तो मजा नहीं आएगा। तो पूरा वीडियो एंड तक देखिए, लंबा वीडियो हो सकता है बट ओला के सारे प्रोडक्ट्स के बारे में आज डिटेल बात हम करने वाले हैं, क्योंकि बहुत लोगों ने बहुत सवाल मुझे पूछे, मैंने सोचा कि इसके ऊपर एक अलग से डिटेल वीडियो बना देते। तो पहले Ola S1 जो है उसके तीन मॉडल्स के बारे में बात करते हैं। जो एकदम बेस मॉडल है इसका एक लाख रुपए एक्स शोरूम प्राइस इनका कहना है। जो मिडिल मॉडल है, जो Ola S1 था अपना, उसका one lakh ten thousand ex showroom price है। और जो टॉप मॉडल है Ola S1 Pro, उसका एक लाख तीस हजार एक्स शोरूम प्राइस है। तीनों में आपको ग्यारह कलर्स मिल जाते हैं, ओके। और ये जो ग्यारह कलर्स है Ola S1 Air में नहीं मिलते आपको, एयर के बारे में अलग से बात करेंगे। हम्म, तीनों में आपको डिफरेंस क्या है बैटरी कैपेसिटी का। जैसे यहां पे दिख रहा है दो किलोवाट आवर, तीन किलोवाट आवर और चार किलोवाट आवर। जो बेस्ट मॉडल है उसमें दो किलोवाट आवर का बैटरी पैक है, जो मिडल मॉडल है उसमें तीन किलोवाट आवर का बैटरी पैक है और जो टॉप मॉडल है उसमें चार किलोवाट आवर का बैटरी पैक है। तीनों का टॉप स्पीड सेम है क्योंकि मोटर जो है वो सेम है। तीनों की जो मोटर है वो 4.5 किलोवाट वाली मोटर है, ओके। यहाँ पे शायद इन्होंने छोटा सा गलती किया है, यहाँ पे मोटर पिक पावर 4.5 किलोवाट कैसे हो सकता है, ये तो 8.5 किलोवाट होना चाहिए। हमने सिलेक्ट क्या किया है, ओके एयर आ गया क्या यहाँ फिर से। Let me again select Ola S1 Pro, Ola S1, Ola S1, okay. तो अभी यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि तीनों में मोटर सेम है। हम्म, मैंने आपको ये तो बता दिए ऑलरेडी कलर्स वगैरह। तीनों में मोटर सेम है, 8.5 किलोवाट पिक पावर वाले मोटर है। बैटरी कैपेसिटी का डिफरेंस है, बेस मॉडल की दो किलोवाट आवर, मिडिल मॉडल की तीन किलोवाट आवर, टॉप मॉडल की चार किलोवाट आवर। रेंज अगर देखें तो बेस मॉडल आईडीसी रेंज 91, मतलब आपको ट्रू रेंज ज्यादा से ज्यादा मुझे लगता है ज्यादा से ज्यादा 75 किलोमीटर का मिलेगा, ऐसा मुझे लगता है। जो मिडल मॉडल है उसका 141 आईडीसी रेंज है, मतलब अभी Ola S1 Pro को ही लोगों को 120, 130, 140 रेंज मिल रहा है। तो Ola S1 जो अपना मॉडल है इसमें मुझे नहीं लगता आपको 100 किलोमीटर से ज्यादा रेंज मिलेगा। और Ola S1 Pro का जो सर्टिफाइड रेंज है आईडीसी वो 181 किलोमीटर है। ओके, तो इसका ट्रू रेंज 150 160 तक आपको मिल सकता है। और प्राइसिंग भी मैंने आपको बोल दिया, प्राइसिंग में इन तीनों मोटर्स में एसी मोटर आपको मिलेगा। इसका एडवांटेज Ola S1 Air के ऊपर क्या है, इसमें आपको एसी मोटर मिल रहा है, एयर में आपको बीएलडीसी हब मोटर मिलता है। ओके, तो ये 8.5 किलोवाट, 8.5 किलोवाट, 8.5 किलोवाट ये जो है ये सब एसी मोटर्स लगाए हुए हैं। और इसमें आपको बहुत सारे मोड्स, सिर्फ Ola S1 Pro में आपको हाइपर मोड भी मिल जाता है। ओके, अभी आपको ये डिसीजन लेना है कि भाई अगर आपका बजट या कोई प्रॉब्लम नहीं है बजट का आपको, तो मैं तो बोलूंगा आप एसी मोटर वाली इलेक्ट्रिक स्कूटर के साथ जाओ और टॉप मॉडल के साथ जाओ, Ola S1 Pro के साथ, क्योंकि रेंज के लिए सैक्रिफाइस मत करो। अगर आपका डेली कम्यूट 20 किलोमीटर का है तो जितना ज्यादा रेंज आपके स्कूटर का होगा उतनी ज्यादा लाइफ आपको मिलेगी। आप सोचिए अगर आपने Ola S1 base model ले लिया 2 किलोवाट आवर का, जिसमें आपको 91 किलोमीटर का आईडीसी रेंज है, ट्रू रेंज आपको शायद 60-70 किलोमीटर का ही मिलेगा। और अगर 20 किलोमीटर आपका रोज का रनिंग है तो आपको हर 3 दिन बाद ये गाड़ी चार्ज करना पड़ेगा। बट अगर आपने Ola S1 Pro लिया जिसमें आपको फॉर एग्जांपल 120 किलोमीटर का रेंज मिल रहा है, तो हर 6 दिन बाद आपको वो चार्ज करना पड़ेगा। मतलब चार्जिंग साइकिल्स पे सीधा इंपैक्ट हो जाएगा। तो आपका बजट है तो जितना ज्यादा रेंज वाला इलेक्ट्रिक स्कूटर आप ले सकते हो उतना ज्यादा रेंज वाला स्कूटर लेना चाहिए। अगर आपके पास पैसे की कोई चिंता नहीं है तो I will suggest go with Ola S1 Pro. Okay, और अगर आप कंफ्यूज हो एयर ले या S1 ले, तो आपको S1 के बारे में मैंने अभी बोल दिया। अभी एयर के तरफ जाते हैं। एयर में आपको कलर के ऑप्शंस कम है, बैटरी कैपेसिटी सेम है, 2 किलोवाट आवर, 3 किलोवाट आवर, 4 kilowatt hour. Ola S1 Air में उन्होंने क्या किया, फ्रंट फुटबोर्ड था उसको फ्लैट कर दिया। Ola S1 में फुटबोर्ड फ्लैट नहीं था, हम्प आता था, उसके वजह से आगे कुछ सामान नहीं रख पाते थे। Ola S1 Air में फ्लैट फुटबोर्ड हो गया, वहां पे आप सिलेंडर लेके जा सकते हो, आपको जो कुछ सामान लेके जाना है लेके जा सकते हो। सेकंड, ड्यूअल सस्पेंशन आ गए Ola S1 Air में, आपके पास ड्यूअल फ्रंट सस्पेंशन है। और तीसरा, इसमें बीएलडीसी हब मोटर है। अभी यहाँ पे मजा ऐसा हो गया है कि इन्होंने इमेजेस जो डाले ना वो S1 Air के नहीं डाले, ये सारे इमेजेस जो है वो S1, S1 के है, एयर के नहीं है। देखो ये पीछे हब मोटर नहीं दिख रहा, आपको अलग से दिखा देता हूं मैं। Ola S1 Air, Okay, so Ola S1 Air के जब मैं इमेजेस पे जाता हूँ भाई, इस चैनल पे ऐसे लेंदी वीडियोस ही मिलेंगे, बट एकदम डिटेल वीडियोस रहेंगे, आपकी सारी मतलब नॉलेज जो है भरपूर मिलेगा आपको, आधा अधूरा नॉलेज नहीं दूंगा मैं आपको। तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा आप, बेल आइकॉन भी दबा दीजिए, क्योंकि इतने डिटेल वीडियोस शायद ही आपको दूसरे चैनल पे मिलेंगे। तो मैं आपको Ola S1 Air दिखा रहा हूं। ये देखो, ये एयर है इनका, इसको फ्लैट फुट बोर्ड है और पीछे हब मोटर दिया है। ओके, तो इसमें आपको पांच ही कलर्स मिलते हैं। अभी एयर में भी तीन ऑप्शन है, दो किलोवाट आवर, तीन किलोवाट आवर, चार किलोवाट आवर। प्राइसिंग देखो, 85,000, 1 lakh and 1,10,000। Okay, top speed सबका सेम है, 85 के एम पी एच का टॉप स्पीड है, बैटरी का डिफरेंस है, मोटर भी तीनों का सेम है। तो छोटा छोटा बैटरी तो कम रेंज, तो 85 के किलोमीटर का आईडीसी रेंज मतलब भाई <laughs> मैं तो बोलूंगा ये आपके लिए नहीं लेना चाहिए, क्योंकि कैसा है भाई, 85 का अगर आईडीसी रेंज है ना तो ट्रू रेंज 60 का ही मिलेगा आपको। सिर्फ आपको अगर एडिशनल फीचर्स के लिए या ओला ब्रांड के लिए स्कूटर लेना है तो ठीक है भाई, आपको ये मिल रहा है 85,000 एक्स शोरूम, मतलब लगभग 1 लाख रुपए तक ऑन रोड चला जाएगा, 95,000 1 लाख तक। Of course city to city, state to state prices vary होते हैं, बट 85 किलोमीटर का आईडीसी रेंज के लिए अगर आप ओला ले रहे हो तो I won't say you should go for it, because 85 का अगर आईडीसी रेंज है तो ट्रू रेंज 50, 60, 70 मैक्सिमम किलोमीटर का मिलेगा, कुछ मजा नहीं है। तो मुझे एकदम फ्रैंकली बोलूं क्या लग रहा है, यहाँ पे ओला ने प्रोडक्ट्स बहुत कर दिए, बट इनके जो तीन किलोवाट आवर और चार किलोवाट आवर वाले वर्जन है ना, वही अच्छे हैं। उन्होंने ये बेस वर्जन नहीं निकालना चाहिए था, उसके वजह से क्या हो गया, बहुत ही कम रेंज है भाई, इसमें मजा नहीं आएगा, लोग बुक कर देंगे बट लेने के बाद शायद पछताएंगे, ऐसा मुझे लग रहा है। This is my personal opinion, everyone has a right to express his और her personal opinion and I am just expressing it, because ये जो बेस मॉडल है इतना कम रेंज है, उसमें आपको सिर्फ गाने बजाने के लिए, कॉल रिसीव करने के लिए, जीपीएस यूज करने के लिए अगर स्कूटर लेना है तो of course you can go ahead with it, but otherwise I don't feel कि आपने ये करना चाहिए। Either you should go for this middle वाला 1 लाख एक शोरूम प्राइस, जिसमें आपको मिल रहा है 125 किलोमीटर का आईडीसी रेंज, मतलब 100 किलोमीटर रेंज मिल जाएगा। और उसके ऊपर का जो टॉप मॉडल है चार किलोवाट आवर बैटरी पैक वाला, 165 किलोमीटर आईडीसी रेंज है, तो इसमें आपको 140 तो मिलना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। ओके, और अगर मैं अभी जाता हूं फेम के पोर्टल पे, फेम 2 का सब्सिडी का जो पोर्टल है अपना, इसके ऊपर मुझे देखना है कि ओला के प्रोडक्ट रजिस्टर हुए हैं या नहीं हुए हैं। सो ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑफिशियल वेबसाइट है, FAME 2 OEM and dealers. यहाँ पे मैं ओला डाल रहा हूं, OEM है, ठीक है, मैं दूसरा गलती हो गया मेरे से, मॉडल्स करना चाहिए था। ओके, मॉडल्स किया मैंने, कंट्रोल एफ, ओला। तो ओला के आपको यहाँ पे दिखेंगे <laughs> सिर्फ ओला S1 और S1 Pro ही रजिस्टर्ड है अभी तो, बाकी कौन सा भी स्कूटर उनका ऑनलाइन रजिस्टर्ड नहीं है। तो I don't understand, फिर ओला लॉन्च कर रहा है तो बुकिंग ले रहा है, बुकिंग लेने के बाद जुलाई थर्टी जुलाई तक उनका डिलीवरीज देने वाला है, बट एक्चुअली फिर वेबसाइट पे क्यों आया नहीं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, that I really don't know. Okay, I really don't know. और जब मैं बाकी के देखूंगा, फॉर एग्जांपल टीवीएस, तो टीवीएस का बेस मॉडल और टीवीएस का आईक्यूब एस मॉडल, ये दोनों है, एसटी का अभी तक नहीं आया है। तो ओला अगर आपको लेना है, एसी मोटर के साथ लेना है, तो I would suggest you either you should go for S1 और S1 Pro। अगर आपको BLDC motor वाला लेना है, आपको फ्लैट फुटबोर्ड चाहिए, आपको BLDC hub motor चाहिए, आगे आपको ड्यूअल सस्पेंशन चाहिए, तो I would say you should go for the model which is having either 125 kilometre IDC range और 165 किलोमीटर IDC range. ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। और अगर आपको बुक करना है तो आप यहाँ पे ऑफर्स भी देख सकते हो, कुछ ऑफर्स चालू है ओला के। हाँ, तो सपोज मुझे अभी let's try to book this, Ola को बुक कर दे अभी हम। S1 पे गया मैं, ऑर्डर नाउ, ऑर्डर नाउ पे क्लिक किया। उसके बाद में मेरे पास बहुत ऑप्शंस वो सामने दे देते हैं। S1 में आपको 11 कलर मिल जाता है और आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो S1 Pro लेना है या S1 लेना है। S1 में दो ऑप्शन आ जाते हैं, 2 किलोवाट आवर या 3 किलोवाट आवर। इसमें आपको एस्टिमेटेड डिलीवरी मिल जाती है, 28 फरवरी को मिलेगी ऐसा मुझे बोल रहे हैं। अगर मैं 2 किलोवाट आवर का सजेस्ट करूँ, सिलेक्ट करूँ तो 5 अप्रैल तक मिलेगी ऐसा इनका कहना है। S1 Pro पे जब जाता हूँ तो 28 फरवरी तक डिलीवरी मिल जाएगी। S1 Air पे जब जाता हूँ तो ये सिर्फ आप रिजर्व कर सकते हो। जैसा मैंने आपको बोला, इसमें आपको BLDC hub motor मिलता है, पिछले पहिए में दिख रहा है आपको, आगे आपको ड्यूअल सस्पेंशन मिलता है, फ्लैट फुटबोर्ड मिल जाता है। इसमें तीन ऑप्शंस है, 2 किलोवाट आवर, 3 kilowatt hour, 4 kilowatt hour. I would say you should go with either 3 kilowatt hour और 4 kilowatt hour as per your budget. And इसमें अभी ये सिर्फ रिजर्व कर रहे हैं, इनका डिलीवरी जो है वो जुलाई में मिलेगा ऐसा इनका कहना है। ओके, तो सपोज मैं 4 किलोवाट आवर का सिलेक्ट करता हूँ और इसको मैं रिजर्व करने जाऊँ तो 1,10,000 इसका एक्स शोरूम प्राइस है। ये नासिक का है, मैंने नासिक का कोड डाला अभी। और अगर मैं इसको रिजर्व करूँ तो मुझे एक हज़ार रुपया पे करके ये रिजर्व करने को मिल सकता है। हुँ? तो ये हो गया गाइज, आपको अभी खुद से डिसाइड करना है या आपको ola s1 के दो अपर मॉडल्स लेने हैं या ola s1 air के दो अपर मॉडल्स लेने हैं, that is your personal choice. मैंने आपको एक सजेशन दे दिया कि भाई आप वो सबसे लोअर मॉडल के साथ मत जाओ क्योंकि उसका रेंज बहुत कम होने वाला है, बाद में आप पछताओगे। तो उससे अच्छा आइदर मिडल या टॉप मॉडल के साथ आपने जाना चाहिए। This is my personal opinion. Of course आपकी चॉइस है, आपको पैसा खर्च करना है, आपको गाड़ी लेना है, आप जैसा डिसाइड करोगे आपके लिए अच्छा रहेगा वैसा ही आप लो। No one is going to force you to buy specific vehicle, but Ola ने ऑलरेडी प्रूव कर दिया है they are number one and I hope they continue to be number one by providing good amount of service, quality product, and they should satisfy the customer. Thank you so much guys for watching this video till the end. Please like this video and share with your friends. आपको कुछ कमेंट्स है, सजेशंस है, क्वेरीज है, नीचे कमेंट सेक्शन में डालना। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।